दीखेगा प्रस्तुत जो हतेली है एक मेल हतेली यहां पे दिखाई दे रहे हैं और भुजुर्ग ब्यक्ति हैं इनकी जो जीवन की रेखा है यहां से निकलती हुई और केतु की तरब जाती हुई यहां पे दिखाई दे रहा है यह बहुत अच्छा है क्योंकि यह दो तीन च होता है जो बिस्तार ब्यक्ति पाता है वो अपने जन्म अस्तान से दूर पाता है दूसरे जीवन में उन्नति तो होती है लेकिन जादतर मामलों में उतार चड़ाओ भी ऐसे लोगों को देखना पड़ता है जीवन काल में और कई बार और इस्तिर्ता का सामना भी करना पड़ करना जीवन का मुख्य लक्षा जीवन की रेखा ले जा रही है कि सत कर्म करेंगे सुलक्षण कर्म करेंगे और जीवन में मुक्त हो जाएंगे मुक्ष की प्राप्ति करेंगे क्योंकि ऐसा ब्यक्ति अपने जीवन काल में हमेशा ही जादत अर्सो परतिसत में से 98% जो कर्म करता है सात्विक करता है और अच्छे कर्म करता है जिसके कारण उसको जो है अंत में मुक्ष की प्राप्ति हो जाती है तो यहाँ पर ये चीज दिखाई दे रही है मस्तिस्क रेखा देखें बहुत सुन्नर है बौदिक अस्तर में कहीं कोई कमी नहीं है एक विबेकवान ब्यक्तित्व है एक सही दृष्टिकोन रखने वाला ब्यक्तित्व है और मस्तिस्क का परियोग करने वाला व्यक्तित्व दिखाई दे रहा है अच्छी चीज है यहां पे लेकिन इन दोनों की बीच में गड़ा बड़ा सा गयप दिखाई दे रहा है बहुत बड़ा गयप है तो स्वतंत्र विचार धारा का व्यक्तित्व भी यहां पे दिखाई दे रहा है अपन जिद्धीपन भी आपके अंदर साप दिखाई दे रहा है मंगल का प्रभाव पढ़ रहा है जिसके कारण ओवर कॉन्फिटेंस भी आपके अंदर में दिखाई दे रहा है आपके अंदर है कई बार जल्दबाजी में फैसला ले लेते हैं जिसके कारण आपको जो है नुकसान का सामना भी करना पड़ता है लेकिन management की जो चमता है आपके अंदर अच्छी है पुरानी ही सोच पे चलना पुरानी गिसी पिटी चीजों पे चलना आपको अच्छा नहीं लगता है नई ideas के साथ आगे बढ़ना नई सोच के साथ आगे बढ़ना आपको अच्छा लगता है औ लेकिन कई बार जल्दबाजी में निरणे लेने के कारण उसमें पच्ताना भी आपको पड़ता है और अंगोठे का हिसाब देखें तो इसी चीज के और इसारा कर रहा है जो आपका पहला पौरवा है वो ये सेकंड पौरवे से बहुत ज़्यादा छोटा है और सेकंड पौर के कारण ऐसे लोगों का नुक्सान होता है ऐसे लोगों को बड़ा सोच समझ कर निरणे लेना चाहिए और लगबक 36 वर्स की आई 42 वर्स की आई या 56 वर्स की आई में अगर ग्रहनक छत्र अच्छे है तो ऐसे लोगों को भाग्योदय हो जाता है शुरुवाती दोर मिलना चाहिए था वो थोड़ा कम मिलता है आपको दो चीजें जो है साप रखनी चाहिए एक तो जल्द बाजी में कोई डिसीजन नहीं लेना चाहिए बड़ा सोच समझे कर आपको निरणे लेना चाहिए दूसरी बात किसी ने कहा और आपने फटक से निरणे ले ले लिए ये मत करिएगा ये चीज आपके लिए जो कहीं न कहीं नुकसान दे दिखाई दे रहा है और over confidence मत रखिएगा क्योंकि मंगल का आपके अंदर बहुत ज्यादा प्रभाव है ना चाहते हुए भी आप त्वरित निरणें ले लेते हैं जिसके कारण वो निरणें कभी कबार ठी नहीं हो पाते हैं अब यहां पे जो है एक चीज और दिखाई दे रहा है कुछी लोगों के हतिली में ऐसी चीज़ें दिखाई देती हैं यहां पे आप देखेंगे आपके हिर्दाई की रेखा यहां पे दो भागों में भी बगता है ऐसा बिक्ति अपने माबाप की जो सेवा है अपने मन मुताबिक बहुत अच्छी तरोसिक करने की सोचता है करने की ठानता है और करना चाहता है ठीक है ना लेकिन इन दोनों उगलियों के बीच में यह गयप जब होता है तो बिक्ति अपने माबाप की सेवा अपने मन मुताबिक नहीं कर पाता है ठीक है ना द प्रभाव आपकी उपर जादा पढ़ता हो दिखाई दे रहा है जिसके कारण जो थोड़ा सा प्रेसानी जादा दिखाई देती है दोसरी बात अगर देखे जो आपकी हिर्दे की रेखा है इस तरह से जारी है और इस पे आचारे ब्रिस्पति और यहां पे सनिकाही आपकी इक्षा है गुरु का प्रभाव पढ़ने के कारण अपनी छेतर में एक सर्वसरेष्टतम अस्तर तक पहुचने की होती हुई यहां पे दिखाई दे रही है लेकिन सनी का प्रभाव पढ़ रहा है जिसके प्रभाव के चलते यार कुछ भी करना पड़े कोई पूज आपकी हतेली में यहां पे साप दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है हाँ एक चीज और है आपका जो ब्रस्पति है वो पूरी तरह से सनी की तरब जोकावा दिखाई दे रहा है और जो हिर्दे रेखा है यहां पे जो है सनी परवत पर कुछ रेखाएं काट रही है सनी पर पंद्रमा इस तरों से यहां पे जो है अन्बैलेंस हो जाता है सूर्य जब अपना प्रभाव नहीं देता है उर्जा कम कर लेता है तो ऐसी इस्तिति में थोड़ा सा जीवन मेंने अलग प्रकार का दबाव पड़ जाता है एक तो इसके कारण ब्यक्ति को पारिवारिक समस्या का सामना करना पड़ता है कहीं न कहीं परिवार को लेकर चिंता उभर कर आ जाती है और उस चिंता को बढ़ाता है आपका जो है सनी सनी क्या है कि इस्तेमाल कराता है बेवजहे की चिंताएं पैदा करता है बेवजहे की फिकर पैदा करता या ऐसी वजहें पैदा कर लेता है जिसके कारण बेक्ति की जीवन में थोड़ा खुसियां गाइब हो जाती है सब कुछ होते हुए भी खुसियां नहीं रहती है और कहीं न कहीं जो है बेक्ति इस्तिमाल होने बैठ जाता है और जब ये इस तरह बढ़ जाता है तो सुक पाना थोड़ा कठिन हो जाता है चाये वो परिवार का सुक हो दामपत्य जीवन का सुक हो चाये सारेरिक सुक हो मानसिक सुक हो सुक थोड़ा ब्यक्ति को जो है अन्बैलेंस ताकि और ले जाता है सुक पाना थोड़ा कठिन हो जाता है और किसी चीज को लेके ब्यक्ति सोच भी रहा होता है चिंता भी कर रहा होता है और बहुत ज़्यादा प्रियास करने पर बहुत ज़्यादा मिहनत करने पर भी उसकी दिरिष्ट से देखे तो हर तरों से अभाव की इस्तिति रहती पूरता नहीं आती है और उसके साथ साथ अगर चंद्रमा भी इस परकार से अनबैलेंस हो जाए तो ये भी मन को गड़बर रखने में जो है आगे आने में भूमिका निबाता है मानसिक प्रेशाने से गरसित करता है और उसके उलट ब्यक्ति को भावगता देता है भावग ज़्यादा हो जाता है ब्यक्ति इमोशनली थोड़ा प्रेशान हो जाता है और जिसके कारण मन अच्छा नहीं रहता है और मन से सीधा जुड़ावा होता है हमारा digestive system इसलिए अगर मन सही नहीं होगा तो कहीं न कहीं पेट की दिक्कते में सामने आने बैठ जाती है और नीद आने में भी विसेशतर समश्याओं की संभावना दिखने बैठ जाती है और सरीर का जो हार्मोनल सिस्टम है कहीं न कहीं वो भी अनबैलेंस होने बैठ जाता है साथ में अगर आपका सूरे भी इस प्रकार से बैठा हुआ हो तो ये निश्चित हो जाता है कि आपकी जो सारीरिक चक्र है वो सूरे की चक्रों के साथ तालमिल में नहीं है और उसका प्रभाव आपके आँखों पे पड़ सकता है आँखें कमजोर हो सकती है चस्मा उगेरा लगाना पड़ सकता है आपके सुक्र इस प्रकार हो सुर्य इस प्रकार हो तो आपके पीट पे पढ़ सकता है कही न कहीं जो है आपके जो है शरीर में विकार उत्पन होने बैठ सकते हैं और जो आपके परियास है जो आपके जो है सहिजता से जीवन चलना चाहे जो आपकी मेहनत है आप किसी के लेकिन यस की प्राप्ति नहीं दिखाई देती है आपकी जो मेहनत है जो प्रयास है वो पूर्ण सफल नहीं हो पाते है आप मेहनत कर रहे हैं प्रयास कर रहे हैं उसका पूरा क्रेडिट पूरा स्रे आपको नहीं मिल पाता है अगर आप कोई काम कर रहे हैं उसमें कोई विस्तार फैलाव मिलना थोड़ कठिन हो जाता है ग्रोथ मिलनी थोड़ी कठिन हो जाती है एक सही तरीके से जो रास्ता मिलना चाहे था दिन चरिया थोड़ा सा गड़ बड़ा जाती है आपको आप कितना भी अच्छा करो किसी के लिए उसका जो यस की प्राप्ति होनी चाहिए थी जो सुक सहजता से मिलना चाहिए था जो मानसी के स्थिति परफेक्ट होनी चाहिए थी जो सारिक स्वास्तिय परफेक्ट होना चाहिए था जो जीवन सहजता से चलना चाहिए था उसमें बादा आनी सुरू हो जाती है, तो सूरी किरिया अगर आप करते हैं, तो इस चीज में आपको जो है जरूर फाइदा मिलेगा, भाग्यास्तान अच्छा होगा, तो भाग्या का साथ मिलेगा, सुक्र का अस्तान अच्छा होगा, तो तनाव की स्तिति नहीं रहेगी, चंद्रमा का अस्तान अच्छा होगा, तो भावक्ता नहीं आएगा, मन सुदिर्ड रहेगा, और पेट की दिकत नहीं आएगी, आँखों की दिकत नहीं आएगी, नीन की दिकत नहीं होगी, कि सरीर का हार्मोनल सिस्टम भी बढ़िया होगा तो चीजें अच्छे हो जाएंगी तो यह चीजें आपको करने की आवशक्ता है कुछ चीजें जो है अच्छे नहीं कुछ बहुत अच्छी है अगर करने पर आओ तो अब क्या-क्या अच्छी है उसमें तो मैंने एक चीज तो बता ली है आपको को सावधान रहने के आवशकता है वो भी बता दी है यहाँ पर ये उंगली सीधी खड़ी है इसको हम कहते हैं ब्रिस्पती की उंगली जब ये सीधी खड़ी रहती है तो ब्यक्ति के अंदर नेतिर्ट्व चमता के गुण बहुत अच्छे रहते हैं आपके अंदर भी है ले रही है और सुरे की उंगली की तरफ थोड़ा सा जो है इसमें सनी के नगेटिव प्रभाव यहां पर दिखाई दे रहे हैं सहिजता से सरलता से कोई चीज नहीं मिल पाएगी बहुत ज़्यादा मेहनत प्रिस्रम करने के बाद भी बाद ही किसी चीज में सपलता की प्रा पर जबरदस्त पैदा हो रही है यहां पर अगर देखा जाए तो ब्रस्पति से काफी बड़ी दिखाई दे रही है सुरे की उंगली और मिडल फिंगर से छोटी दिखाई दे रही है हिमती स्ववाव है अभी भी रिस्क लेने की चमता जोखिम उठाने की चमता बहुत उंगली के कारण है जो भी ब्यक्तित्व आपका बर्तमान समय में है इस उंगली के कारण है और जो भी मान परतिष्टा संबान है केवल और केवल इसी उंगली के कारण है इस सुरे के कारण है आपको चाहिए इसमें और निखार लाए यहां पर अगर देखा जाए तो सबसे छोटी उंगली पूरी तरों से कर्ब ले रही है इस उंगली की तरफ तो धनकमाने की ललक अभी भी बनी हुई दिखाई दे रही है लेकिन यहाँ पे इसके पहले पौर्वे तक नहीं पहुँच पारी तो मनी मैनेजमेंट में कागजों के रखरकाओं में एकाउंटमिल्टी में कहीं न कहीं कमी दिखाई दे रही है हाँ मनी मैनेजमेंट में नहीं है क्योंकि यहाँ पे एक सांदार मनी ट्रेंगल जो है बनता हुआ दिखाई दे रहा है तो मनी मैनेजमेंट में कहीं कोई कमी आपके अंदर नहीं है इस बात के और जो है यह इसारा कर रहा है आपके अगर हम मस्तिस्क रेखा देखें तो मैंने बता दिया है जिवन रेखा के बारे में भी आपको बता दिया है एक रेखा इस तरों से जाती हुई दिखाई दे रही है ये रेखा ब्यापार की रेखा है ये ब्यापार में अचानक बहुत बड़ी सपलता देती है अगर आपका सोरे और सनी अच्छा हो और सुक्र अच्छा हो अगर ब्यापार कर रहे हैं बहुत बड़ी सपलता आपको आने वाले समय में मिलेगी यहांपे दिखाई दे रही है करियर और धन की रेखा इस तरों से जाती हुई दिखाई दे रही है एक रेखा यहांसे काट रही है यहां पर देखेगा एक चीज का और ध्यान रखेगा वैसे आपका हाथ यही बता रहा है कि जल्दबाजे में निरणए न ले और भावनाओं के बसीबूत होकर निरणए न ले इसका कारण आपको जो है नुकसान जेलना पड़ सकता है वैसे अगर यहां पर देखे ए थोड़ा सा इसमें जो है सुकर का प्रभाव आ रहा है तो लापरवाही की गुण से आपको बचना होगा यह लापरवाही की गुणों को देती हुई दिखाई दे रही है लेकिन इस रैखा की उजोसे आपको दोसरों का सयोग जो मिलता है वो गजब का मिलने वाला है जीव आपके अंदर है एक इस्वरिया अंस जो आपके अंदर है इस रेखा की उजोंसे है और जो आपके अंदर अच्छी प्रतिभा है जो आपके अंदर तीब्र बुद्धी है और जो आपके अंदर बल और प्राकरम है ये इसी रेखा की उजोंसे है जो आपके अंदर सोचने और समझने की सक्त बिसेश रूप से है वो इस रेखा की उजोसे है और जो आपके अंदर ब्यक्तित्वा प्राकरम की सक्त निखर के आ रहा है और जो अचल संपति का लाब अगर हुआ है तो वो इस रेखा की उजोसे हुआ है जीवनकाल में एक बार कोई निरणय ले लेते हैं तो उसे अंततक निभाने का सामर्थ्या भी आप जो रखते हैं इसी रेखा की उजोसे रखते हैं और आपका जो ब्यक्तित्वा प्रभाव साली है वो इस रेखा की उजोसे है हरुमान जी की बिसेश किरपा आपके अंदर बनी हुई है बहुत अच्छे रोप में थोड़ा सक कुछ चीजें कर लीजेगा मैं रुटेन के इसाब से उपाई दोंगो उसको जरूर कर लीजेगा बहुत अच्छा फाइदा आपको होगा आप देखेंगे यहां पे जो है सुन्दर रोप से एक वर्ग का चिन बना हुआ है और ये वर्ग का चिन जो है ब्रस्पती और मंगल का प्रभाव पड़दा है क्या हो रहा है आपके अंदर नौलेज की कमी नहीं है कुसल प्रसासक के गुण आपके अंदर है और इतने थेक है नेकिया तो अचल संपति का लापराप्त करेंगे यह भी यहां पे सांदार इस्तिति में दिखाई दे रहा है लेकिन थोड़ा सा जो है ग्रहों को ठीक करना बहुत जरूरी यहां पे दिख रहा है यहां पे हमने अगर सुकर को देखे सुकर के बारे में बता दिया ह हां ब्रस्पति देखें ब्रस्पति जो है यहां पे पूर्ण रूप से सनी की तरफ हैं तो पारिवारिक समस्याओं के संभावना या परिवार को लेके कोई चिंता बनी रह सकते हैं को समय तक के लिए और थोड़ा यह साधानन भाव में अभी बैठे होएं तो थोड़ा सा पूर्य की तरफ जारी है और एक रेखा इस तरों से जाती हुई यहां पे तिरकोन बना रहा है निश्चित रूप से आप मानिएगा कहीं न कहीं अगर आपके गरहनक छत्र इन 18 महेनों में अपने अस्तान पे आ जाते हैं तो मान पद परतिष्टा यस में बिर्दी होगी और कहीं न कहीं आपको किसी न किसी रूप में चाहिए आंसिक रूप से मिले सरकार द्वारा लाब की प्राप्ति होगी और धन में बिर्दी होगी धन में अगर अभी कितनी भी कमी हो धन में बिर्दी होगी यस में बिर्दी होगी और जीवन में कहीं न कहीं अध्यात में क चितर में आप बहुत ज़्यादा आगे बढ़ जाएंगे ये निश्चित है लेकिन दो तिन चीजों का ध्यान रखेगा जल्द बाजी में डिसीजन मत लीजेगा और बहुत ज़्यादा चिंता मत कर लीजेगा अपने को भावक मत मना लीजेगा और थोड़ा सा जो है आपका एक्छाएं गहरी बैठी हुई है उनकी पूर्ती के लिए बुद्ध को ठीक कर लीजेगा हरी सबजी है हरी दाले है हरे फल है उनका जादा सा जादा आप सेवन कर लीजेगा और दो पत्ती तुल्शी के संड़े को छोड़ करके बरस करने के बाद खाली पेट कुछ दिन त अगर एलर्जी नहीं है तो नहाने के बाद तीन महने तक अपनी बदन पर वो डाल दीजेगा और गायतरी महामंतर का जो है बोल बोल कर यथा सकती पाठ कर लीजेगा सुबह और साम के समय और सुर्य क्रिया योग ध्यान की क्रिया कर लीजेगा बहुत बड़ा फाइदा आ चाहिए से आट महने करने के बाद इसके परिणाम बहुत अच्छे आपको मिलने सुरू हो जाएगी और जो इक्षाएं हैं आपके अंदर कहीं न कहीं उनकी पूर्ती होती सुरू हो जाएगी और जीवन में एक सुखद माहौल जो सुख का भोग आप नहीं कर पा रहे हैं उस सुक का भोग आप करेंगे और व्यक्तित तो पूर्ण रोप से निखर करके आ जाएगा जिवन में सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी होना सब के लिए सब कुछ करते रहने पर भी अपयस की प्राप्ति होना चीजों में अर्चन आना चीजें होते होते रुख ज देता हुआ ब्यक्तित्व है एक अध्यात्म की और जाता हुआ ब्यक्तित्व है एक अच्छा पौरसवत तो अच्छा ब्यक्तित्व की और जाता हुआ आपका जो है ब्यक्तित्व दिखाई दे रहा है तरक सकती बहुत सुन्दर है बोलने की सकती बहुत सुन्दर है अपन करके और ओडियो के मादियम से आपको भीज रहा हूं करने के आप कोश्चिस करेंगे बहुत अच्छा प्रेणाम आपको मिलेगा इस वीडियो में बस इतना ही एक नई वीडियो के साथ पुनो उपस्तित होंगा तब तक के लिए नमस्कार